नमस्कार, मैं हूं आनंद कुमार। स्वागत है आप सभी लोगों का competition Community में। Competition Community का खास CGPSC और व्यापम के पैटर्न पर आधारित मोबाइल कोर्स लॉन्च हो चुका है। इस मोबाइल कोर्स के माध्यम से आप देश के किसी भी कोने में बैठकर कहीं से भी CGPSC या फिर व्यापम की तैयारी बहुत आसानी से कर सकते हैं। इस मोबाइल कोर्स की खास बात यह है कि इस मोबाइल कोर्स में आपको मिलेंगे CGPSC और व्यापम के पैटर्न पर आधारित 200 से अधिक वीडियो लेक्चर्स। इसके साथ ही यहाँ आपको मिल रहा है ऑनलाइन स्टडी मटेरियल, वो भी 3000 से अधिक विशाल प्रश्नों के संग्रह के साथ। छत्तीसगढ़ की जनजातियों और कला संस्कृति से संबंधित क्या होगी खास बात, सुनिए खुशबू मैम से।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ खुशबू साहू। इस जो लेक्चर सीरीज़ है इसमें मैं आप लोग को पढ़ाने जा रही हूँ छत्तीसगढ़ का प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास, छत्तीसगढ़ की जनजातियाँ और कला एवं संस्कृति। इन विषयों की खास बात ये होगी कि इन विषयों को आप इमेजेस के साथ, मैप के साथ, इमेजिनेशन के साथ और बहुत ही अच्छे फ्लो में समझ के साथ पढ़ सकते हैं। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं खुशबू साहू। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में जनजातीय परिचय के बारे में चर्चा किया था और लगभग लगभग छत्तीसगढ़ में निवास करने वाली जितनी भी जनजातियां हैं हम उसके बारे में चर्चा कर लिए थे। आज के विडियो लेक्चर पे हम बात करेंगे जनजातीय पर्व एवं त्यौहार की और छत्तीसगढ़ का जो मैदानी क्षेत्र है अर्थात यहाँ जो लोकल फेस्टिवल्स होते हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो ये त्यौहार और पर्व को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा डिफरेंस बता दूं कि पर्व और त्यौहार में क्या अंतर होता है। देखिए, कई जगहों पे इन दोनों शब्द को एक ही मान लिया गया है या फिर ये कह सकते हैं कि पर्व और त्यौहार एक दूसरे के समानार्थी हैं, ये कहा जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। इन लोगों में सूक्ष्म सा अंतर होता है। ये जो पर्व होता है वो सामूहिक रूप से मनाया जाने वाला कृत है। क्या होता है, इसे सामूहिक रूप से मनाया जाता है। लेकिन ये जो त्यौहार है इसका जो आशय होता है किसी तिथि या वार से, अर्थात जितने भी महापुरुषों की जयंती होती है वो किसी पर्टिकुलर डेट पे होती है, तो वो किस में आएगा, त्यौहार के अंतर्गत आएगा। लेकिन बड़े स्तर पर कौन सा त्यौहार मनाया जाता है, जैसे कि होली हो गया, दिवाली हो गया, ये सामूहिक रूप से मनाया जाने वाला कृत है, तो ये किसके अंतर्गत आएगा, पर्व के अंतर्गत आएगा। तो बहुत ही सूक्ष्म सा अंतर है पर्व और त्यौहार के बीच में, ये आप लोग याद रखिएगा। अब हम बात करेंगे हिंदू कैलेंडर की। तो ये जो हिंदू कैलेंडर है ये खगोलीय दर्शन के द्वारा चंद्रमास के आधार पर बनाया गया है। किसके आधार पर बनाया गया है, चंद्रमास। ठीक है, हम इसे चंद्रमास लिख देते हैं।
अर्थात जैसे कि हमारा जो इंग्लिश कैलेंडर होता है उसमें क्या होते हैं कि बारह मंथ होते हैं, उसी प्रकार हमारे हिंदू कैलेंडर में भी क्या होता है, बारह मंथ होता है। और क्या होता है, एक माह में कितने दिन होते हैं, तीस दिन होते हैं। लेकिन ये जो वन मंथ होता है इसके दो पखवाड़े होते हैं और ये जो पखवाड़ा होता है ये किस पंद्रह पंद्रह दिन का होता है। अब ये पंद्रह पंद्रह दिन की काउंटिंग कैसे होती है, मैं ये आप लोगों को बताती हूँ। क्या होता है कि जब चांद पूरा होता है, अर्थात जब पूर्णिमा का दिन होता है, उसके दूसरे दिन से, मतलब मान लीजिए आज पूर्णिमा का दिन है, तो इसके अगले दिन से क्या स्टार्ट हो जाता है, कृष्ण पक्ष स्टार्ट हो जाता है। और यही क्या होता है, माह का पहला दिन होता है। ये लगातार पंद्रह दिन तक चलता रहता है और क्या बोल सकते हैं, यहाँ पर चांद जो होता है वो ढलता रहता है। पंद्रहवें दिन क्या होता है, अमावस्या होता है। हमने कहाँ से स्टार्ट किया था, पहले दिन से। पूर्णिमा का जो अगला दिन होता है वो क्या होता है, पहला दिन होता है। और पहले दिन से हम पंद्रहवें दिन में पहुंच गए हैं और ये पूरा जो ड्यूरेशन होता है उसे क्या बोलते हैं, कृष्ण पक्ष कहा जाता है। और ये जो पूरा क्या होता है, ये क्या होता है, अपना एक पखवाड़ा होता है, पंद्रह दिन का एक पखवाड़ा। पंद्रहवें दिन के बाद जब सोलहवां दिन स्टार्ट होता है उसे हम पहला दिन मानते हैं। यहाँ से लेकर फिर हम पंद्रह दिन तक काउंटिंग करेंगे। इस समय क्या होता है, चांद जो होता है वो प्रकाशमय होता है, प्रकाशमय होने लगता है। और जो पंद्रहवां दिन होता है इस दिन क्या होता है, पूर्णिमा। इसे कहते हैं दूसरा पखवाड़ा। इस समय कौन सा पक्ष होता है, शुक्ल पक्ष होता है। तो आ, सबसे पहले आपने क्या जाना कि यहाँ भी एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह मंथ होते हैं। बारह मंथ, बारह मंथ में क्या होता है, हर एक सिंगल मंथ में तीस दिन होता है और वो जो तीस दिन होता है वो दो पखवाड़े से मिलकर बना होता है। पखवाड़ा क्या होता है, पंद्रह दिन का जो ड्यूरेशन होता है उसे पखवाड़ा कहते हैं। पूर्णिमा के बाद हम स्टार्ट करेंगे तो पंद्रह दिन तक कृष्ण पक्ष होता है और उसके अगले दिन से पंद्रह दिन तक क्या होता है, शुक्ल पक्ष होता है। ये मंथ का प्रारंभ होता है और ये मंथ का एंड होता है। फिर यहाँ से नया मंथ स्टार्ट हो जाता है। ये तो हम लोग देख लिए उसका जो स्वरूप कैसा है उसके बारे में। अब हम देखते हैं कि मंथ कौन-कौन से होते हैं। तो ये जितने भी मंथ हैं हिंदू कैलेंडर के हिसाब से जो भी मंथ है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, चैत्र से स्टार्ट होता है और फागुन में इसका अंत हो जाता है। ठीक, ये जितने भी वैदिक मासों के नाम हैं ये किसके आधार पर रखा गया है, ये सभी राशियों के आधार पर रखा गया है। इन सभी मासों का अलग-अलग धार्मिक महत्व है और इनमें अलग-अलग क्या होते हैं, धार्मिक त्योहार और पर्व होते हैं। तो आइए जानते हैं जितने भी बारह मंथ हैं उसके नाम क्या-क्या हैं और उनके ड्यूरेशन कैसे-कैसे होते हैं।
तो सबसे पहले स्टार्ट होता है चैत्र से। चैत्र का माह जो होता है 21 मार्च से लेकर 20 अप्रैल तक होता है। सेकंड होता है बैसाख, देन ज्येष्ठ, फिर आषाढ़, देन सावन। सावन या इसे क्या कहा जाता है? श्रावण कहा जाता है। भादो या फिर भाद्रपद, सातवां अश्विन, आठवां कार्तिक, अगहन, पौष, माघ और बारहवां मंथ होता है फाल्गुन का। फाल्गुन या इसे और कहते हैं फागुन। अब देखिए ये तो हिंदी कैलेंडर के हिसाब से वैदिक मासों के नाम हो गए। अब देखते हैं कि इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से ये जो मास है वो कहाँ कहाँ लाई करते हैं। तो ये जो 21 अप्रैल से लेकर 20 मई तक का महीना होता है वो वैशाख का होता है। 21 मई से लेकर 20 जून, 21 जून से लेकर 20 जुलाई, 21 जुलाई से लेकर 20 अगस्त, 21 अगस्त से लेकर 20 सेप्ट, 21 सेप्ट से लेकर 20 अक्टूबर, 21 अक्टूबर से लेकर 20 नवंबर, 21 नवंबर से लेकर 20 दिसंबर, 21 दिसंबर से लेकर 20 जनवरी, 21 जनवरी से लेकर 20 फरवरी और 21 फरवरी से लेकर 20 मार्च जो होता है फागुन का होता है। तो इस प्रकार हमने कंपैरिजन कर लिया हिंदी कैलेंडर और इंग्लिश कैलेंडर का, ठीक है। अब हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ के जो भी लोक पर्व और त्यौहार है उसके बारे में। दोस्तों ये है जनजातियों द्वारा मनाया जाने वाला लोक पर्व और त्यौहार। देखिए मैं आपको ये जो फ्लो डायग्राम बना हुआ है इसे मैं आपको लाइन से एक्सप्लेन करती जाती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि बाइफर्केशन का आधार क्या है। तो देखिए ये जो लोक पर्व और त्यौहार है वो छत्तीसगढ़, पूरे छत्तीसगढ़ क्षेत्र में मैंने उसे दो पार्ट में बाइफर्केट किया है। एक तो छत्तीसगढ़ के सामान्य लोग जो हैं, अर्थात बोलना चाहिए जो लोकल एरिया में रहने वाले लोग हैं, उनके द्वारा जो फेस्टिवल मनाया जाता है, एक बाइफर्केशन ये है। और दूसरा जो आदिवासी लोग विशेष पर्व एवं त्यौहार मनाते हैं, वो दूसरा बाइफर्केशन क्या है, ये है। तो हम ये जो जनजातीय लोक पर्व एवं त्यौहार है, इसका बाइफर्केशन जो है वो जनजातियों के बेस पे किए हैं। इसका आधार जो है वो क्या है, विभिन्न जनजातियों के आधार पर ये बाइफर्केशन हुआ है। तो इसका आधार मैंने जनजातियाँ इसलिए इसलिए लिया है क्योंकि जनरली CGPSC में जब भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो जनजातियों से पूछा जाता है। अर्थात आपको कभी मोस्टली ऐसा होता है कि यदि आपको ये पूछा जा रहा है कि कर्मा फेस्टिवल मनाया जाता है तो आपको हमेशा क्वेश्चन में ये दिखाई देगा कि कर्मा फेस्टिवल किन किन जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है, ना कि वो कभी ये पूछेगा आपसे कि कर्मा फेस्टिवल कब मनाया जाता है। तो देखिए, कब मनाया जाता है वो तो मैं आपको वैसे ही बताने वाली हूँ, लेकिन जनरली क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि ये पर्टिकुलर फेस्टिवल किस पर्टिकुलर ट्राइब्स के द्वारा मनाया जाता है। तो इसलिए मैंने बाइफर्केशन कैसा किया है, जनजातियों के आधार पर किया है। लेकिन जब हम छत्तीसगढ़ी लोक पर्व और त्यौहार पढ़ेंगे तो उसका जो बाइफर्केशन होगा वो किसके आधार पर होगा, माह के आधार पर होगा। अर्थात चैत्र में कौन कौन से फेस्टिवल मनाए जाते हैं, बैसाख में कौन से मनाए जाते हैं, वैसा बाइफर्केशन होगा। ठीक, मैं आप लोगों को बाइफर्केशन का आधार बता दी। अब हम लाइन से देखते जाते हैं किन किन जनजातियों के द्वारा कौन कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है। तो सबसे पहले बात करेंगे हम गोंड जनजाति की। तो गोंड जनजाति के अलावा इनके द्वारा नवाखानी, गौरा पर्व, माटी तिहार, नवान, कर्मा फेस्टिवल मनाया जाता है। कर्मा फेस्टिवल सिर्फ गोंड जनजाति के द्वारा नहीं मनाया जाता है, कर्मा फेस्टिवल पूरे छत्तीसगढ़ अंचल में मनाया जाता है। और विशेषकर जो जनजातियां हैं वो कौन सी है, हल्बा है, गोंड है, उरांव है, बिंझवार है, ये सारी जनजातियां क्या मनाती है, कर्मा फेस्टिवल मनाती है। हल्बा जनजातियों के द्वारा धनकुल फेस्टिवल मनाया जाता है। ये जो धनकुल फेस्टिवल है, धनकुल पर्व है, ये हल्बी और भतरी परिवेश में मनाया जाता है। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। उसी प्रकार ये जो बाली बरब है ये भी हल्बी और भतरी परिवेश में मनाया जाता है। बैगा जनजाति के द्वारा रतौना और रसनवा मनाया जाता है। कोरबा जनजाति के द्वारा बीज बोहनी, कोरा और ढेरसा, तीनों के तीनों कृषि से रिलेटेड फेस्टिवल है। मैं आपको अभी लाइन से एक्सप्लेन करती जाऊंगी सारे फेस्टिवल्स को। उरांव जनजाति के द्वारा प्रकृति प्रेम का सबसे बड़ा जो उदाहरण है वो क्या है, सरहुल फेस्टिवल है। लगभग सभी जनजातियों में अमुस तिहार, दियारी, चरू जात्रा, गोंचा पर्व, गोबर बोहरानी और पासी तिहार मनाया जाता है। गोंड की कुछ उपजातियां हैं जैसे कि अबू झमाड़िया है, दोरला है, परजा है। तो इनके फेस्टिवल्स भी देख लेते हैं। अबू झमाड़िया के द्वारा करसाड़ मनाया जाता है, दोरला जनजाति के द्वारा लारू काज और भीमा जतरा मनाया जाता है, और धुरवा जनजाति के द्वारा कौन सा पर्व मनाया जाता है, धुरवा पर्व मनाया जाता है और चित्रई पर्व मनाया जाता है। इन सब के बाद आ, मैं आपको बस्तर के दशहरे के बारे में बताना चाहूँगी। ये जो बस्तर का दशहरा है ये बस्तर ही नहीं, छत्तीसगढ़ ही नहीं, पूरे विश्व का अनोखा त्यौहार है जो सबसे लंबे समय तक मनाया जाता है। कितने दिन का होता है ये? पचहत्तर दिनों का होता है। बस्तर अंचल में मनाया जाता है। बस्तर अंचल में जो भी जनजातियां निवास करती हैं सभी के द्वारा मनाया जाता है ये त्यौहार। इसके बारे में हम अलग से चर्चा करेंगे बस्तर के त्यौहार के बारे में, इसका एक अलग ही लेक्चर मैं लूँगी जहाँ पर मैं आपको बस्तर के दशहरे के बारे में बताऊंगी। ठीक है, तो अभी हम लाइन से देखते जाते हैं ये जो जनजातियों द्वारा फेस्टिवल्स है उसे। तो स्टार्ट कहाँ से करेंगे? गोंड जनजाति से करेंगे। हम बात करते हैं गोंड जनजाति की। तो गोंड जनजाति के लोग कौन कौन सा फेस्टिवल मनाते हैं? नवाखानी, गौरा पर्व, माटी तिहार, मेघनाथ, नवान्न और कर्मा त्यौहार। ठीक है, तो हम मंथ के हिसाब से इसे सीक्वेंस वाइज पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी? माटी तिहार की। ये जो माटी तिहार है ये बस्तर अंचल में केवल और केवल गोंड जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। किसके द्वारा मनाया जाता है? गोंड जनजाति के लोगों के द्वारा। क्यों मनाते हैं इस त्यौहार को? इस त्यौहार को इसलिए मनाते हैं ताकि हम माटी की पूजा कर सके और अच्छी फसल की कामना कर सके। बारिश के लिए आ, क्या होता है कि जो भी स्थानीय देवी देवता होते हैं उनसे क्या प्रार्थना किया जाता है कि अच्छी बारिश हो तो क्या हो, माटी जो हो वो क्या हो, गीली हो, उपजाऊ हो और इससे क्या होगी, फसल जो हो वो अच्छी हो। तो इसका कारण क्या है? अच्छी फसल के लिए। और इसे कब मनाया जाता है? तो इसे मनाया जाता है चैत्र माह में। इस प्रकार देख रहे हैं कि धान की जब बुआई और जब बुआई होती है उससे पहले ही चैत्र माह में सबसे पहले क्या करते हैं कि बस्तर अंचल के लोग क्या मनाते हैं, माटी तिहार मनाते हैं, अच्छी फसल की कामना करते हैं। अब इस त्यौहार को मनाया कैसे जाता है? क्या होता है, गोंड जनजाति के लोग जो भी मार्ग में चलते हुए वाहन चालक होते हैं उनसे वो क्या करते हैं, उनके मन के अनुसार पैसे ले लेते हैं। ठीक है, कुछ दिन तक ये प्रोसेस चलता रहता है और उसके बाद अंत में क्या करते हैं, जो भी पैसे इकट्ठे होते हैं उस उस पैसे से भोज का आयोजन किया जाता है और क्या किया जाता है, पूजा किया जाता है। इस प्रकार यह त्यौहार जो होता है वो किसको समर्पित होता है, माटी को समर्पित होता है। इस त्यौहार को ये आप लोग याद रखिएगा, केवल और केवल गोंड जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? चैत्र माह को मनाया जाता है। देखिए चैत्र माह में क्या किया था गोंड जनजाति के लोगों ने, कौन सा फेस्टिवल मनाया था? माटी तिहार मनाया था। क्यों माटी तिहार मनाया था? अच्छे फसल की कामना के लिए मनाया था। अच्छे फसल की कामना कैसे होने वाली थी? अच्छी वर्षा होती तो फिर क्या होता, माटी में जो भी धान है वो क्या होता, उसकी पैदावार अच्छी होती। ये माह था चैत्र का। अब आ गया भाद्रपद। भाद्रपद में गोंड जनजाति के लोग कौन सा त्यौहार मनाते हैं? नवाखानी। नवा अर्थात नया, खानी का जो आशय है वो खाने से है और खाना मतलब क्या, अन्न। इस प्रकार नवा अर्थात नया अन्न से क्या बना है, नवाखानी। तो इस त्यौहार को ये लोग कब मनाते हैं? तो कब मनाते हैं? भाद्रपद की माह में शुक्ल पक्ष से लेकर पूर्णिमा तक यह त्यौहार क्या किया जाता है, मनाया जाता है। ये वो टाइम होता है जब इनका जो खेत का जो फसल होता है वो घर पर नहीं आया होता, अर्थात उसे ग्रहण करने से पहले ये क्या करते हैं, इस अन्न को, इस नए अन्न को उपयोग करने से पहले ये अपने ग्राम के जो भी स्थानीय देवी देवता होते हैं उनको क्या करते हैं, समर्पित करते हैं। ठीक, तो इस त्यौहार में क्या करते हैं कि स्थानीय देवी देवता होते हैं उनकी पूजा की जाती है, उनसे प्रार्थना किया जाता है, नए अन्न के लिए उनसे आशीष लिया जाता है और उनको धन्यवाद किया जाता है अच्छी बारिश के लिए, अच्छी खेती बाड़ी के लिए और अच्छे फसल के लिए। इस त्यौहार में उन्हें धन्यवाद दिया जाता है कि अच्छे फसल हुए और उनको क्या किया जाता है, अन्न सौंपा जाता है। उसके बाद ही जो अन्न होता है वो आदिवासी लोग क्या करते हैं, अपने उपयोग में लाते हैं। ठीक, नेक्स्ट हम बात करेंगे कर्मा फेस्टिवल। कर्मा पर्व को कर्मा धर्मा पर्व भी कहा जाता है। कब से कब तक मनाया जाता है? तो इस फेस्टिवल को भाद्रपद शुक्ल एकादशी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? भादो शुक्ल एकादशी को कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? कर्मा धर्मा पर्व मनाया जाता है। ठीक है, ये केवल और केवल गोंड जनजाति के द्वारा ही नहीं बल्कि ये बहुत सारी जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है, पूरे आदिवासी अंचल में मनाया जाता है। ये जो फेस्टिवल होता है ये कठोर वन्य जीवन, श्रम और कृषि संस्कृति पर आधारित होता है। देखिए, कठोर वन्य जीवन अर्थात क्या है कि ये प्रकृति प्रेम से रिलेटेड है, प्रकृति की पूजा की जाती है। ठीक है, श्रम अर्थात कर्म प्रधान है और कृषि संस्कृति अर्थात सदाचारी जीवन जीने के लिए प्रेरित करती है। इसके अलावा इस कर्मा धर्मा पर्व का एक और ही बहुत ही ज़्यादा महत्व है। वो महत्व ये है कि इस दिन क्या होता है, जो भी बहनें होती है वो अपने भाई के लिए उपवास रखती हैं, उनके लिए पूजा करती है और उनके लंबी उम्र की प्रार्थना करती है। इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि ये भाई और बहन का जो भी रिश्ता होता है उसकी मधुरता को ये और भी अटूट बना देता है। तो अभी तक हमने क्या देखा कि ये कर्मा फेस्टिवल जो होता है ये भादो शुक्ल एकादशी को मनाया जाता है, अर्थात ये सितंबर का माह होता है। तब क्या हो चुका रहता है, तब जो भी फसल होते हैं वो क्या हो चुके रहते हैं, तैयार हो चुके होते हैं। उसके बाद ये जो आदिवासी लोग हैं ये फेस्टिवल मनाते हैं, जहाँ पर ये क्या करते हैं कि जो भी प्रकृति है, जिन्होंने बारिश कराया, जिन्होंने उनके फसल को तैयार किया, ये उसकी पूजा करते हैं। ये कर्म प्रधान है, अर्थात जो भी इन्होंने कर्म किया ये उसके लिए उसकी पूजा करते हैं। किसकी पूजा करते हैं? तो अपने स्थानीय देवी देवताओं की पूजा करते हैं, शिव और पार्वती की पूजा करते हैं और उन्हें क्या करते हैं, धन्यवाद देते हैं। इस त्यौहार में के साथ साथ कर्मा नृत्य और कर्मा गीत भी गाया जाता है और बड़े धूमधाम से पूरे आदिवासी अंचल में क्या किया जाता है, इस त्यौहार को मनाया जाता है। छत्तीसगढ़ के अलावा इस त्यौहार को झारखंड, उड़ीसा, असम एमपी, इन सभी जगहों में मनाया जाता है, लेकिन मोस्टली कहाँ मनाया जाता है इस फेस्टिवल को? झारखंड में मनाया जाता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे किसकी, तो गौरा गौरी पर्व की। इसे गौरा पर्व भी कहा जाता है और कहीं-कहीं इसे गौरा पर्व, गौरा गौरी पर्व भी कहा जाता है। ये जो त्यौहार है ये कार्तिक माह को मनाया जाता है। कार्तिक माह में दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजा के बाद क्या होता है, दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजा के बाद गौरा गौरी अर्थात शिव और पार्वती का क्या किया जाता है, उनकी मूर्ति बनाई जाती है छोटी-छोटी, उनको तैयार किया जाता है और उनका विवाह रचाया जाता है। उसके बाद क्या होता है कि जो कुंवारी लड़कियां होती है वो उसे अपने सर में रखकर, मतलब कि किसी टुकनी में रखकर उस, उन्हें पूरे गांव और मोहल्ले में क्या करते हैं, भ्रमण कराया जाता है और अंततः उन्हें क्या कर दिया जाता है, विसर्जित कर दिया जाता है। तो इस प्रकार से यह त्यौहार मनाया जाता है। शिव और पार्वती माँ जो है उनके प्रतीक के रूप में इस फेस्टिवल को कार्तिक माह अर्थात दिवाली के दिन मनाया जाता है। कार्तिक अमावस्या को मनाया जाता है। कार्तिक माह के बाद नवान्न फेस्टिवल मनाया जाता है गोंड जनजातियों के द्वारा। दिवाली के बाद जब नई फसल जो होती है पक चुकी होती है, नई फसल के पकने के बाद दिवाली के बाद यह त्यौहार मनाया जाता है। नवा अन्न मतलब कि नया अन्न जो है वो पक चुका है, तो ये जो नया अन्न जो पका हुआ होता है, गोंड जनजाति के लोग क्या करते हैं कि नारायण देव, रात माई और साजा वृक्ष, इन्हें ये क्या करते हैं, धान की बालियां अर्पित करते हैं। कई जगहों में इस फेस्टिवल को क्या कहा जाता है, छोटी दिवाली भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से कार्तिक माह में गोंड जनजाति के लोग दो फेस्टिवल मनाते हैं, गौरा गौरी फेस्टिवल और नवान्न। आगे हम बात करेंगे किसकी, मेघनाथ फेस्टिवल की। देखिए ये जो मेघनाथ का फेस्टिवल है ये जो है फागुन माह में मनाया जाता है। आप लोग को पता ही होगा ये जो मेघनाथ है ये रावण जी के पुत्र हैं, लेकिन जो गोंड जनजाति के लोग हैं इसे अपना रक्षक मानते हैं और इनकी पूजा करते हैं। क्या होता है, होली के बाद फागुन माह में होली के अगले दिन से ये त्यौहार मनाना स्टार्ट कर दिया जाता है। इस, इस फेस्टिवल का जो मेन मोटिव होता है वो क्या होता है, मेघनाथ जी की पूजा करना। क्यों करते हैं ये मेघनाथ जी की पूजा? क्योंकि ये जो मेघनाथ जी हैं रक्षक होते हैं, तो क्या होता है कि जब भी कोई परिवार में विपत्ति आ जाती है, ऐसी कोई घटना होती है जहाँ पर ये क्या करते हैं, कोई मन्नत मांगे रहते हैं, तो जब वो मन्नत पूरी हो जाती है तो उसको धन्यवाद देने के लिए क्या करते हैं, इस फेस्टिवल को मनाते हैं और अपने परिवार की कुशलता की क्या करते हैं ये लोग, प्रार्थना करते हैं। तो इस मोटिव से इन लोग क्या करते हैं, मेघनाथ का फेस्टिवल मनाते हैं गोंड जनजाति के लोग। इस फेस्टिवल में क्या होता है, तो ये जो ये फेस्टिवल में मेले का आयोजन किया जाता है।
कहीं कहीं किसी किसी क्षेत्र में इस फेस्टिवल को हफ्ते दिन तक मनाया जाता है, मेले का आयोजन किया जाता है। बीच में एक मेघनाथ खम्भ लगाया जाता है, बहुत ही ऊंचा खंभा होता है, अलग-अलग जगहों में इसकी हाइट अलग-अलग होती है। मेघनाथ का खम्भ लगाया जाता है और इसके इस कॉर्नर पे पूजा का सामान जो रहता है वो टांग दिया जाता है। फिर क्या होता है कि जो भी आदिवासी लोग होते हैं वो क्या करते हैं कि इसमें चढ़ते हैं और इस पूजा के सामान को लेकर वापस आते हैं। फिर धीरे-धीरे क्या होता है कि जो पूजा का सामान होता है वो नीचे आ जाता है और फिर यहाँ पर क्या किया जाता है, मेघनाथ की पूजा की जाती है और उनको धन्यवाद दिया जाता है, मेले का आयोजन किया जाता है और बड़ा ही उल्लास के साथ इस फेस्टिवल को ये लोग मनाते हैं। ठीक, तो हमने गोंड जनजाति के जितने भी फेस्टिवल्स हैं उनकी बात कर ली है। एक बार मैं रिवाइज कर देती हूँ कि चैत्र माह से लेकर फागुन तक कौन-कौन से फेस्टिवल कब कब मनाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम किस फेस्टिवल की बात किए थे, माटी तिहार। ये जो माटी तिहार है कब मनाया जाता है, चैत्र माह में मनाया जाता है। चैत्र माह के बाद नवाखानी आता है जो भादो माह में शुक्ल पक्ष से लेकर पूर्णिमा तक मनाया जाता है। उसके बाद हमने बात किया था कर्मा फेस्टिवल की। तो कर्मा फेस्टिवल जो है भादो शुक्ल एकादशी को मनाया जाता है। फिर हमने गौरा पर्व की बात की थी जो कि कार्तिक माह में मनाया जाता है, दिवाली के दिन। कार्तिक माह में दिवाली के बाद नवान्न फेस्टिवल मनाते थे, छोटी दिवाली भी कहते हैं। और अंततः हमने बात किया मेघनाथ पर्व की जो कि फागुन माह में होली के बाद मनाया जाता है। तो इस प्रकार से हमने गोंड जनजाति के द्वारा जितना भी फेस्टिवल मनाया जाता है हम उसकी बात कर लिए। आगे हम बात करेंगे अबूझमाड़िया जनजाति की। तो अबूझमाड़िया जनजाति के लोग कौन सा फेस्टिवल मनाते हैं, करसाड़ फेस्टिवल मनाते हैं। देखिए एक नृत्य होता है मुरिया जनजाति का जिसे क्या कहा जाता है, ककसार कहा जाता है। तो इसमें आप अंतर समझिएगा, जो ककसार है वो मुरिया जनजाति के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है जो कि घोटुल में किया जाता है, और ये क्या है, करसाड़ है। ठीक है, सबसे पहले हम बात कर लेंगे कि ये फेस्टिवल कब मनाया जाता है। तो ये फेस्टिवल जो है माटी तिहार के बाद अर्थात चैत्र माह के बाद ग्रीष्म ऋतु से वर्षा ऋतु के बीच में यह फेस्टिवल मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? तो अच्छी फसल की कामना के लिए मनाया जाता है। ये जो फेस्टिवल होता है वो गोत्रीय देव पूजन का फेस्टिवल होता है, जहाँ पर ये क्या करते हैं, अबूझमाड़िया लोग जो होते हैं वो अपने जो गोत्रीय देव होते हैं उनसे किसकी प्रार्थना करते हैं, अच्छी फसल की प्रार्थना करते हैं। इस अवसर पर ये जो अबूझमाड़िया लोग हैं ये लोग नृत्य भी करते हैं, जिसे क्या कहा जाता है, करसा नृत्य कहा जाता है। जो लड़के और लड़कियां होती है वो अपने अपने अर्धवृत्त बनाकर क्या करते हैं, नृत्य करते हैं।
और इस अवसर पर जो वैवाहिक संबंध होते हैं वो भी तय किए जाते हैं, अर्थात जो भी युवक और युवतियां होती है वो एक दूसरे को पसंद करके यहाँ पर वैवाहिक संबंध तय कर सकते हैं। इस फेस्टिवल में जो है दंडामी माड़िया जनजाति और दोरला जनजाति, ये दोनों के दोनों क्या हैं, गोंड जनजाति के उपजातियां हैं, उनकी शाखा है। इवन अबूझमाड़िया भी क्या है, गोंड जनजाति की एक शाखा है। तो अबूझमाड़िया जनजाति के लोग जब करसार फेस्टिवल मनाते हैं तो किसे इनवाइट करते हैं, दंडामी माड़िया और दोरला जनजाति के लोगों को भी इनवाइट करते हैं। आगे हम बात करेंगे दोरला जनजाति की, तो इनके द्वारा लारू काज का फेस्टिवल मनाया जाता है। लारू का अर्थ होता है दूल्हा और काज का अर्थ होता है अनुष्ठान। इस प्रकार से दूल्हे के अनुष्ठान से रिलेटेड है ये फेस्टिवल। इस फेस्टिवल में सुअरों का विवाह रचाया जाता है। 9 से 12 वर्ष के अंतराल में ये त्यौहार को मनाया जाता है और नारायण देव की पूजा की जाती है, उनके सम्मान में ये फेस्टिवल मनाया जाता है। किसका प्रतीक है? सुअरों के विवाह का प्रतीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे भीमा जतरा की। भीमा जतरा का जो फेस्टिवल है वो ज्येष्ठ माह में मनाया जाता है, चैत्र बैसाख ज्येष्ठ, ठीक है, अर्थात मार्च अप्रैल मई। तो मई जून का जो मंथ होता है वहाँ पर क्या त्यौहार मनाते हैं, भीमा जतरा मनाते हैं दोरला जनजाति के लोग। इन लोग क्या करते हैं, भीमा देव और धरती माता की पूजा करते हैं और इनका क्या करते हैं, विवाह रचाते हैं। इसी समय जो है बाकी एरिया में क्या मनाया जाता है, मेंढका फेस्टिवल मनाया जाता है। यहाँ भी जो मेन मोटिव होता है इस फेस्टिवल को मनाने का वो क्या होता है, अच्छी फसल की कामना होती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे धुरवा जनजाति की। तो धुरवा जनजाति के द्वारा धुरवा पर्व मनाया जाता है और चैत्रई फेस्टिवल मनाया जाता है। ये दोनों फेस्टिवल जो है चैत्र माह में मनाया जाता है। चैत्रई फेस्टिवल में क्या होता है, सुअर और मुर्गे की बलि दी जाती है जब पूजा होती है। तो, तो आ, कुछ फेस्टिवल के बारे में मैं आपको गहराई में जानकारी दूंगी और कुछ फेस्टिवल को मैं ऊपर ऊपर से बता के वहाँ से ले जाऊंगी। तो आप ये बिल्कुल मत समझिएगा कि इसके बारे में भी हमें जानना है या इसके बारे में नहीं जानना है। जो जो भी जानकारी दी जा रही है आपको एक आधिकारिक किताब से दी जा रही है जो कि CGPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। तो जो भी आपके CGPSC में आ सकते हैं या आए आए हुए प्रश्न हैं उनसे संबंधित मैं आपको सारी जानकारी दूंगी, तो इसके लिए आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, ठीक है। आगे हम बात करते हैं बैगा जनजाति की। तो बैगा जनजाति के द्वारा रतौना और रसनवा फेस्टिवल मनाया जाता है। ये जो रतौना फेस्टिवल है ये इनके जो पूर्वज हैं नागा बैगा उससे रिलेटेड है। आगे हम बात करेंगे कोरवा जनजाति की। तो जैसे मैंने बताया था जब मैं आपको कोरवा जनजाति के बारे में बता रही थी तो इनके द्वारा कौन कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है, बीज बोहनी, कोरवा और ढेरसा। ये जो तीनों फेस्टिवल है ये कृषि से संबंधित है।
तो देखिए, जब बीज बोने से पहले कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है? बीज बोहनी। देखो, बीज बोहनी अर्थात बीज बोने से पहले ये त्यौहार मनाया जाता है। कोरा फेस्टिवल जो है वो कुटकी या गोंधली, गोंधली को ही क्या कहा जाता है? कुटकी कहा जाता है। इस फसल को काटने के पश्चात ये फेस्टिवल मनाया जाता है। और जो ढेरसा पर्व है वो जनवरी माह में सरसों के फसल काटने के पश्चात फेस्टिवल मनाया जाता है। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा, कोरबा जनजाति के द्वारा कौन कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? बीज बोहनी, कोरा और ढेरसा। अब हम बात करेंगे उरांव जनजाति के द्वारा जो मनाया जाने वाला फेस्टिवल है सरहुल, इसकी। तो देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो सरहुल फेस्टिवल है ये प्रकृति प्रेम पर आधारित है। प्रकृति प्रेम का ये उत्कृष्ट उदाहरण है। ये त्यौहार किसके द्वारा मनाया जाता है? तो वैसे तो ये पूरे आदिवासी अंचल में मनाया जाता है। जो लोग छोटा नागपुर के पठार के एरिया में रहते हैं उन सभी के द्वारा ये फेस्टिवल मनाया जाता है। इसके लिए स्पेशली जो है झारखंड में क्या होता है, अवकाश दिया जाता है वहाँ की गवर्नमेंट के द्वारा। कब मनाया जाता है? तो साल वृक्ष में फूल खिलने पर चैत्र माह में ये फेस्टिवल मनाया जाता है। देखिए, चैत्र माह में जब साल वृक्ष पे फूल खिल जाते हैं तो क्या करते हैं इन लोग, सरहुल त्यौहार मनाते हैं। जैसे कि मैं आप लोग को बताई थी जब उरांव जनजाति पढ़ा रही थी, तो इनकी जो आराध्या देवी होती है वो कौन होती है? सरना देवी होती है, जो कि कहाँ निवास करती है? साल वृक्ष पे निवास करती है। तो इस दिन इन लोग क्या करते हैं, सरना देवी की पूजा करते हैं। जो ग्राम के रक्षक देवी देवता होते हैं उनकी पूजा करते हैं। उनसे ये जो फेस्टिवल होता है, इस फेस्टिवल को मनाने के बाद ही ये अपने नए फसल का उपयोग करते हैं। और क्या करते हैं, जो अच्छी बारिश का, अच्छी फसल का ये क्या करते हैं, कामना करते हैं। ठीक है, तो इसके लिए ये जो त्यौहार है वो कैसे मनाते हैं ये मैं आप लोग को बताती हूँ। तो सबसे पहले क्या होता है कि जिस दिन फेस्टिवल मनाया जाने वाला रहता है उसके एक दिन पहले रात को तीन मिट्टी के बर्तन ले लिए जाते हैं और इसमें पानी रख दिया जाता है। ठीक, दूसरे दिन सुबह इस बर्तन को देखा जाता है कि इसमें जो पानी का स्तर है वो कम हुआ है कि सामान्य है। यदि इसका स्तर कम हो जाता है तो ये माना जाता है कि सूखा या अकाल पड़ने की स्थिति हो सकती है, अर्थात ये उसका सूचक होता है। चूँकि आदिवासियों की जो मान्यताएं होती है उनके प्रकृति से संबंधित होती है, तो उनकी ऐसी मान्यता है कि यदि पानी का लेवल कम हो गया अर्थात इस बार बारिश नहीं होगी, और यदि पानी का स्तर सामान्य रहा तो क्या मानते हैं कि इस बार बारिश अच्छी होगी, अच्छा फसल होगा। इस दिन क्या होता है कि सुबह से जो पाहन होता है, पाहन जो होता है वो सुबह से स्नान कर लेता है, व्रत रखता है, पूजा तक की वो व्रत रखता है। जितने भी पूजा के सामान होते हैं वो कहाँ लेके जाया जाता है, सरना स्थल पे लेके जाया जाता है। सरना स्थल अर्थात जो साल वृक्ष होता है जहाँ पर सरना देवी को स्थापित किया जाता है, वहाँ पर जितने भी पूजा का सामान है वहाँ लेकर जाया जाता है। यहाँ पर पूजा किया जाता है, सरना देवी की पूजा की जाती है। इन्हें पांच मुर्गों की बलि दी जाती है। ये जो मुर्गे होते हैं ये अलग-अलग कलर के होते हैं। जो नॉर्मल मुर्गा होता है उसे सूर्य और जो काला मुर्गा होता है उसे धरती माता का प्रतीक माना जाता है और उनका विवाह रचाया जाता है। इस प्रकार धरती से आसमान का क्या किया जाता है, मिलन कराया जाता है। इस प्रकार ये प्रकृति प्रेम को शो करता है। तो अ, मैंने क्या बताया कि मुर्गे की बलि दी जाती है, इनका विवाह रचाया जाता है और जो स्थानीय देवी देवता होते हैं, जो ग्राम के रक्षक होते हैं, उनकी पूजा की जाती है। पूजा करने के बाद क्या होता है, प्रसाद के रूप में जो पाहन होता है वो हाँ, जो देवी देवता होते हैं उनको ये जो सरना, ये जो साल वृक्ष के जो फूल होते हैं वो चढ़ाया जाता है और कुछ फूलों को पूजा के पश्चात जो होते हैं पाहन जो होते हैं वो ग्रामीण आदिवासियों को दे देते हैं प्रसाद के रूप में। इस समय प्रसाद के रूप में हंडिया शराब पिया जाता है और सरहुल नृत्य किया जाता है। तो इस प्रकार प्रकृति प्रेम पर आधारित सरहुल त्यौहार जो होता है वो ग्रामीण आदिवासियों के द्वारा मनाया जाता है। अब हम देखते हैं कि ऐसे फेस्टिवल जो आदिवासी क्षेत्रों में लगभग सभी जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है, उन फेस्टिवल्स के बारे में अब हम चर्चा करते हैं। ऐसे भी कुछ फेस्टिवल हैं जो आदिवासियों के द्वारा मनाए जाते हैं, जो किसी विशेष आदिवासी को संबोधित नहीं करता बल्कि पूरे आदिवासी अंचल को संबोधित करता है। तो आइए जानते हैं ऐसे फेस्टिवल्स के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अमुस तिहार की। ये जो अमुस तिहार है ये हरेली अमावस्या को मनाया जाता है, अर्थात ये त्यौहार जो है कब मनाया जाता है, सावन अमावस्या को मनाया जाता है। ये जो फेस्टिवल है वो पशु चिकित्सा के प्रति जो गहरा लगाव है उस उससे रिलेटेड है। इस दिन क्या होता है, जो भी पशु औषधि होती है उसकी पूजा की जाती है। स्पेशली जो रसना और शतावरी का जो पौधा होता है जो औषधि के रूप में उपयोग किया जाता है, किसके लिए, पशुओं के लिए, उनका विशेष महत्व है। इनकी पूजा की जाती है इस दिन और पशु के स्वस्थ स्वास्थ्य के लिए क्या की जाती है, इसमें कामना की जाती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे दियारी फेस्टिवल की। तो जो ये दिवारी दियारी फेस्टिवल है, जब लोकल एरिया में या पूरे भारत देश में क्या मनाया जाता है, दिवाली का त्यौहार मनाया जाता है। कार्तिक शुक्ल एकादशी, इस दिन क्या मनाया जाता है, जो आदिवासी अंचल है वहाँ दियारी का फेस्टिवल मनाया जाता है। ये जो दिवाली दियारी का फेस्टिवल है वो पशु का जो विश्राम गृह होता है, क्या होता है कि जब पशु जो चारागाह के लिए जब जाते हैं पशु, तो दिन में जिस स्थल पे वो क्या करते हैं, आराम करते हैं, विश्राम करते हैं, उस स्थान की इस दिन क्या की जाती है, पूजा की जाती है। अर्थात ये जो दियारी का फेस्टिवल है वो किससे रिलेटेड है, पशुओं से रिलेटेड है। उस विश्राम स्थल की पूजा की जाती है जहाँ पर ये चारागाह के लिए गए होते हैं और दिन में क्या करते हैं, विश्राम करते हैं।
नेक्स्ट हम बात करेंगे गोबर बोहरानी की। तो ये गोबर बोहरानी जो है बहुत ही स्पेशल तरीके का फेस्टिवल है जो कि दक्षिण बस्तर अर्थात सुकमा जिले में छिंदगढ़ जो विकास खंड है उसके कुछ गांवों में मनाया जाता है ये फेस्टिवल जो है। क्या होता है इस फेस्टिवल में, सबसे पहले इसका मोटिव जान लेते हैं। तो मोटिव जो होता है इस फेस्टिवल का अच्छे फसल की कामना के लिए होता है। इनके खेतों की मिट्टी जो होती है वो उपजाऊ हो और अच्छे फसल की कामना के लिए इस फेस्टिवल को मनाया जाता है। कैसे मनाते हैं इस आदिवासी लोग इस फेस्टिवल को, तो आइए जानते हैं। सबसे पहले क्या होता है, ये मैं आप लोग को बता दूं कि ये त्यौहार जो है दस दिनों तक मनाया जाता है। क्या होता है, गांव में कोई खुला मैदान का एरिया होता है, वहाँ पर ये क्या करते हैं, ग्राम देवी देवता की स्थापना करते हैं। सुबह सुबह ये क्या करते हैं, अपने जो भी शस्त्र होते हैं उसकी पूजा करते हैं और इस ग्राम देवी की पूजा करते हैं। फिर ये कहाँ जाते हैं, शिकार पे जाते हैं जंगल। दिन में जब ये यहाँ से वापस आते हैं तो अपने अपने घरों में लौटकर भोजन करते हैं और थोड़ा विश्राम करते हैं। शाम को सभी इस मैदान में फिर से एकत्रित होते हैं और क्या करते हैं, नाच गायन करते हैं। इसी मैदान में एक गड्ढा इन लोग बनाते हैं। इस गड्ढे में प्रतिदिन नौ दिन तक ये क्या करते हैं, गोबर डालते हैं। गोबर का थोड़ा थोड़ा जितने भी आदिवासी लोग होते हैं वो क्या करते हैं, इसमें गोबर डालते हैं। और फिर ये जो प्रोसेस है ये नौ दिन तक चलते रहता है। नौ दिन तक ये फेस्टिवल लोग ऐसे ही मनाते रहते हैं। फिर जब दसवां दिन होता है तो क्या करते हैं कि जितने भी आदिवासी लोग होते हैं वो शाम को गायन करते हैं और गोबर, ये जो गोबर रहता है इसकी ही होली मनाते हैं। होली मनाते हैं मतलब एक दूसरे के ऊपर छिड़कते हैं, एक दूसरे के चेहरे पे लगाते हैं। इस प्रकार से इस गोबर की क्या करते हैं लोग, होली मनाते हैं। और अंत में थोड़ा थोड़ा गोबर जो है वो अपने खेतों में ले जाकर डाल देते हैं। क्यों डालते हैं? इसलिए डालते हैं इस गोबर को ताकि इनका खेत जो हो वो उपजाऊ हो, उसकी मिट्टी उपजाऊ हो और वहाँ फसल जो है उसकी पैदावार अच्छी हो। तो इस प्रकार से गोबर बोहरानी का फेस्टिवल मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है? दक्षिण बस्तर में मनाया जाता है। आगे हम बात करेंगे बासी तिहार का। तो बासी तिहार जो है वो सभी त्योहारों का अंतिम पड़ाव होता है। ये भी चैत्र माह में मनाया जाता है। लेकिन जब हम, जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो भी आदिवासी त्यौहार है वो चैत्र माह से स्टार्ट होता है, तो ये ख़त्म भी कहाँ होता होगा, चैत्र माह पे ख़त्म होता है। तो ये जो आखिरी पड़ाव होता है उस टाइम पे क्या मनाया जाता है, बासी तिहार मनाया जाता है। इस दिन बहुत ही ज़्यादा मनोरंजन का त्यौहार है, जहाँ पर नाच गायन किया जाता है, मौज मस्ती किया जाता है और सभी के सभी जो आदिवासी गण होते हैं उन लोग क्या करते हैं, तो इस प्रकार से इन लोग क्या करते हैं, मनोरंजन के साथ इस फेस्टिवल को मनाते हैं। अब हम बात करेंगे गोंचा पर्व की। गोंचा पर्व बस्तर के दशहरा के बाद बस्तर अंचल में जो दूसरा बड़ा और महत्वपूर्ण पर्व है जो आदिवासियों के द्वारा धूमधाम से मनाया जाता है, तो वो कौन सा फेस्टिवल है? गोंचा त्योहार है। जिस प्रकार पुरी में जगन्नाथ यात्रा की जाती है, उसी प्रकार बस्तर में भी जगन्नाथ यात्रा की जाती है और इस रथ यात्रा को कहा जाता है गोंचा पर्व। सवाल उठता है कि ये कब मनाया जाता है, तो ये आषाढ़ शुक्ल द्वितीया से लेकर ग्यारहवीं तक मनाया जाता है, अर्थात ये दस दिनों का क्या होता है, फेस्टिवल होता है। अब थोड़ा हम इसके परिदृश्य की बात कर लेते हैं कि ये त्यौहार कब से मनाया जा रहा है। तो आज से 610 वर्ष पूर्व की बात है ये। जब बस्तर क्षेत्र में काकतीय वंश का शासन था, तो जो काकतीय वंश के जो शासक है पुरुषोत्तम देव, वो पद यात्रा करके कहाँ गए थे, पुरी जगन्नाथ के मंदिर गए थे और उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर जो राजा है उन्होंने क्या किया था, राजा गजपति कहते हैं, उनका नाम था राजा गजपति, उन्होंने उन्हें रथपति की उपाधि दी थी और उन्होंने सुभद्रा माता का रथ दे दिया था किन्हें, पुरुषोत्तम देव को। किसे दे दिया था, पुरुषोत्तम देव को। क्या बताया मैंने कि आज से 610 वर्ष पहले जब बस्तर क्षेत्र में किसका था, काकतीय वंश का शासन था, तो काकतीय वंश के जो शासक थे पुरुषोत्तम देव, उन्होंने जगन्नाथपुरी की पदयात्रा की थी। वहां जाकर उन्होंने बहुत सारे सोने अर्पित किए। उनके इस भक्ति से खुश होकर जो राजा जो गजपति थे उन्होंने उन्हें रथपति की उपाधि दी और सुभद्रा माता का रथ दिया। वहां से वो उस रथ में चढ़कर वापस आए और तब से बस्तर में रथ यात्रा का जो पर्व है वो मनाया जाता है, बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। तो इसका जो श्रेय है रथ यात्रा का वो किसे जाता है, पुरुषोत्तम देव को जाता है। ठीक, अब इस फेस्टिवल में होता क्या है ये जान लेते हैं। तो क्या होता है कि जगदलपुर में ये ये फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, जगदलपुर में मनाया जाता है। जगदलपुर में जगन्नाथ जी का मंदिर है, वहाँ से जगन्नाथ जी की मूर्ति, जगन्नाथ बलभद्र और माता सुभद्रा, इनकी मूर्ति को यहाँ से उठाया जाता है और तीन रथ होता है। इन तीन रथों में क्या किया जाता है, इनकी मूर्ति को विराजमान किया जाता है। उसके बाद जो ये मूर्तियाँ होती हैं इनकी पूजा की जाती है और रथ यात्रा जो है वो प्रारंभ होता है। जब यह रथ यात्रा प्रारंभ होता है तो जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, भगवान जगन्नाथ के सम्मान में तुपकियां चलाते हैं। जो तुपकियां होता है ये क्या होता है, ये बंदूक जैसा होता है, बांस का बना यंत्र होता है जिसमें फल डालकर क्या करते हैं, बंदूक से तुपकियां चलाते हैं। पहले क्या होता था राजघराने में जब रियासत काल चल रहा था यहाँ पर, तो क्या होता था कि तोप से सलामी दी जाती थी, लेकिन अब तोप तो चलता नहीं है, तो इन लोग क्या करते हैं, जो तुपकी होती है, जो बांस का बना होता है, उस वो जो बंदूक के जैसा होता है उसमें गोली के रूप में लोग क्या करते हैं, फल को डालते हैं। माल कांगनी का जो फल होता है, जो औषधि के रूप में उसे यूज़ भी किया जाता है, उस फल को क्या करते हैं, उस तुपकी में डालते हैं और जगन्नाथ जी के सम्मान में उसे चलाते हैं।
तो इस प्रकार से तुपकियाँ चलाने का यहाँ जो विशेष रिवाज है ये बहुत ही स्पेशल है। पूरे विश्व में ये और कहीं भी ना बनता है, ना इसका यूज़ किया जाता है। फिर क्या होता है, नौ दिनों तक ये जो रथ यात्रा है, रथ परिक्रमा होता है। फिर रथ परिक्रमा के बाद जो जगन्नाथ जी की जो मूर्ति होती है वो कहाँ लेकर जाया जाता है, सिरहासार भवन में लेकर जाया जाता है। यहाँ पर जगन्नाथ जी की मूर्ति को रखा जाता है, जहाँ पर जो आदिवासी लोग होते हैं वो जगन्नाथ जी की पूजा करते हैं। और फिर अंततः इन्हें दसवें दिन इनके मंदिर में वापस विराजमान कर दिया जाता है। तो इस प्रकार से ये जो रथ यात्रा का फेस्टिवल है बहुत धूमधाम से आदिवासियों के द्वारा मनाया जाता है। इसके अलावा जो रथ यात्रा है वो कब किया जाता है, तो बस्तर के दशहरे में किया जाता है, जहाँ पर दंतेश्वरी माँ के मंडप को क्या किया जाता है, रथ में विराजमान किया जाता है और रथ परिक्रमा किया जाता है। उस समय चार पहियों वाले और आठ पहियों वाले रथ का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये बात हो गई गोंचा पर्व की। हम अपने नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे जो छत्तीसगढ़ में रहने वाले लोकल लोग हैं जो फेस्टिवल मनाते हैं, हम उनकी बात करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।
तो फिर देर किस बात की, अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें www.competitioncommunity.com। इसके अलावा इस मोबाइल कोर्स से जुड़ी और अधिक जानकारी के लिए आप हमें इन दिए गए नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं। और हाँ, इसके अलावा आप एक डेट और सेट कीजिए, 22 दिसंबर 2019, इस दिन से लॉन्च होने वाला है एफटीआर यानी कि फास्ट ट्रैक रिवीजन कोर्स हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों तक शेयर करें और हमारे वीडियोस को लाइक करें।